जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं Global Conflict. दोस्तों, कुछ दिन पहले ही मैं आप लोगों को एक वीडियो के माध्यम से बताया था कि Japan के मेनलैंड के नजदीक रशियन आइलैंड में Russia द्वारा अपने S-300 missile defence सिस्टमों का तैनाती किया गया है और अब सुनने को आ रहा है कि Russia की तरफ से अपने डिफेंसेस को और मजबूत करते हुए S-300 के बाद अब Japan के खिलाफ T-72 टैंकों का तैनाती किया गया। दोस्तों, ये एक बहुत ही खतरनाक सिचुएशन का रूप ले सकता है क्योंकि ऑलरेडी उस रीजन में अमेरिका Japan के गठबंधन के साथ चाइना का लगभग लड़ाई के जैसे सिचुएशन बना हुआ है और इस बीच उसी रीजन में चाइना की तरफ से भारी भरकम हथियारों का तैनाती एक तरीके से Japan और अमेरिका को अपने गठबंधन को और मजबूत करने पे मजबूर कर सकता है। दोस्तों, ऑलरेडी Japan के एयर स्पेस के अंदर रशियन हथियारों के आए दिन दखल अंदाजी Japan को परेशान कर रहा है। उसके ऊपर नॉर्दर्न Japan के टेरिटरी के काफी नजदीक कुरला आइलैंड में इस तरीके के भारी भरकम मेन बैटल टैंकों का तैनाती Japan के चिंता को बढ़ाएगा। दोस्तों, आपको जानकारी के लिए बता दूं कि जो कुरला आइलैंड के ऊपर Russia का तैनाती है यह असल में एक तरीके का डिस्प्यूटेड आइलैंड है। इन आइलैंडों को लेके पहले ही Japan और Russia के बीच में तनातनी का सिचुएशन बन चुका है, जहां पे Japan का कहना है कि द्वितीय विश्व युद्ध के समय इन आइलैंडों के ऊपर Russia द्वारा इलीगली कब्जा किया गया है और इन आइलैंडों में रहने वाले लोग असल में मूल जापानीज नागरिक है और इसी वजह से Japan का हक इन आइलैंडों के ऊपर बनता है। पर दूसरी तरफ सोवियत यूनियन के जमाने से ही इन बातों को ठुकराते हुए इसे Russia के पश्चिमी हिस्सा कहा जाता है। दोस्तों, Russia की तरफ से पहले जब इन टेरिटरी के नजदीक S-300V4 मिसाइलों का तैनाती के बारे में जानकारी दिया गया था, तब Russia का यह भी कहना था कि ये असल में Russia के एयर डिफेंस को मजबूत करने का एक तरीका है और ये कोई ऑफेंसिव एक्शन नहीं है जिसे लेके Japan या अमेरिका को चिंता करना चाहिए, बल्कि ये एक डिफेंसिव जेस्चर है जिसका इस्तेमाल करके Russia अपने टेरिटोरियल इंटीग्रिटी और सुरक्षा को पुख्ता कर रहा है। पर टैंकों का तैनाती एक तरीके से ऑफेंसिव तैनाती भी हो सकता है। और दोस्तों, मैं ये इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि इन आइलैंडों से Japan के मेनलैंड का डिस्टेंस सिर्फ 1300 किलोमीटर है और किसी ऑफेंसिव लैंडिंग मिशन में ये 1300 किलोमीटर एरिया कवर करने के लिए इतना ज्यादा समय नहीं लगेगा और ये Japan के इंटरनल सिक्योरिटी और इंटीग्रिटी के ऊपर भी एक तरीके से हमला हो सकता है। दोस्तों, अमेरिका इन बातों को इसीलिए भी चिंता का विषय के हिसाब से देख सकता है क्योंकि हाल ही के दिनों में ईस्ट चाइना सी और पैसिफिक ओशन में अमेरिका और चाइना के बीच में एक तरीके से झड़प का सिचुएशन बना हुआ है और लड़ाई किसी भी वक्त छिड़ सकता है। और इस मौके का फायदा उठा के अगर Russia अपने इन फोर्सेस का इस्तेमाल करते हुए किसी अन्य टेरिटरी के ऊपर कब्जा करने में सक्षम होता है तो आने वाले समय में पैसिफिक ओशन के अंदर Russia का कब्जा और मजबूत होगा और अमेरिका के दबदबे को और कमजोर करना संभव हो पाएगा। इवन इसके अलावा अमेरिका इस तैनाती को एक तरफ से इस नजर से भी देख रहा है कि शायद ये Russia की तरफ से चाइना को किए जाने वाले एक मदद भी हो सकता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।